नमस्कार समाचार एक्सप्रस में आपका स्वागत है और मैं हूँ आपके साथ विदिशा शांडिल्या हर्याना की रादोर अनाज मंडी में धान की फसल से निकलने वाले कचरे को उठाने के लिए मार्किट कमेटी द्वारा लाखो रुपे का ठेका दिया गया है लेकिन बावजूद इसके ठेकेदार की कबाड उठाने की धीमी गती से मंडी में जगय जगय कबाड के धेर लगे हुए हैं यहां तक कि जहां ये कबाड पड़ा है वहां लाखों क्विंटल गेहु खुले में वह गोदामों में जमा है ऐसे में अगर मंडी में अचानक कबाड में आग लग जाती है तो काफी नुकसान हो सकता है लेकिन मंडी प्रशासन का इस और कोई ध्यान नहीं है इस बारे में मार्किट कमेटी के कारेकारी सचिव जैसिंग का कहना है कि धान सीजन में मंडी में जगें ने मिलने के कारण कबार उठाया नहीं जा सका लेकिन कबार मंडी के एंट्री के पास ही पड़ा होने के कारण उनके जवाब में सचाई कहीं नजर नहीं आई ऐसे में क्या मार्किट कमेटी प्रशासन किसी हादसे का इंतजार कर रहा है जबकि नियम के मताबिक जैसा मार्किट कमेटी सचिव ने बताया कि सब्ता हमें दो बार मंडी से कबार उठाया जाना चाहिए ऐसे में लाख और रुपे का ठेका दिये जाने के बाद भी मार्केट कमेटी की धिलाई से ठेकेदार भी इस कारिये में तेजी नहीं ला रहे हैं खेरब मार्केट कमेटी सचिव का दावा कर रहे हैं कि यह कबाड जल्द यहां से उठाए जाने के आदेश ठेकेदार को दिये जाएंगे राद ओर से कुल्दीब सेनी की रिपोर्ट ओर जाती है तो इसकी जम्मेवारी किसी रेगी सार सीक्षित तो की नोट्स जरी गीए थीक दर को पहले देशनद दी हुई है क्या कंडिशन इस लिख होई मल डेली के डेली उठाना है तीसरे दिन उठाना है उनास से मंटी में ज्यांक वहने करणनी नहीं उठाना जासका जाम की श्थिती ओने काण वाल डेली के डेली ने उठ सका ऐसे ही लेटेस परेपाने के लिए बेल आइकन को फ्लिक करें हमारी चैनल को लाइब, शेर और सब्सक्राइब करें घंदेवाल J.B.D. बैंक्वेट्स लाए हैं राजगराना और जौती ओटेड़न